Hello my dear students, welcome to VIDYA ENGLISH CLASSES. So आज की हमारी इस वीडियो में मैं आपके लिए एक Mock Test लेकर आया हूँ। जो ये Mock Test है वो बेस्ड है Preposition और PhrasalVerb पर। अगर आप किसी भी competitive exam की प्रेपरेशन कर रहे हो तो आपको मालूम होगा कि ये दोनों टॉपिक Preposition और PhrasalVerbs कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है कि ये क्या होते हैं, कैसे काम करते हैं, क्या क्या होता है, कौन कौन से रूल्स हैं, तो इनके पर बेस्ड Preposition और PhrasalVerb पर बेस्ड वीडियोस हमने ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हैं। सो अपलोड की जा चुकी हैं, उन वीडियोस को देखना, उनके बाद आपने इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना। और ये एडवांस लेवल है, अगर आप इनमें से सभी क्वेश्चंस या ये, ये बोल सकते हो आपका eighty percent, eighty percent questions भी आप सॉल्व कर सकते हो तो आप समझ लेना कि आपको कोई भी नहीं रोक सकता इंग्लिश ग्रामर को सॉल्व करने में, कोई भी नहीं रोक सकता आपको इंग्लिश का पेपर क्रैक करने में। ठीक है, सो स्टार्ट करते हैं हम आज का हमारा ये टेस्ट। तो सबसे पहले क्या है, एरर फाइंड आउट करनी है आपने। फर्स्ट सेंटेंस में एरर फाइंड आउट करना, चाहे वो टेस्ट कोई भी, चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, आपको आती ही आती है। ठीक है, सो आपने क्या करना है, पहले जो क्वेश्चन है उसमें कोई ना कोई एरर है तीनों सेंटेंसेस में, आपने वो फाइंड आउट करनी है। उसके बाद क्या है, आपने डिसाइड करना कि कौन सा वर्ड करेक्ट है। जैसे क्लॉज टेस्ट आता है आपको एग्जाम में, कंप्यूटर एग्जाम में, तो ऐसे ही क्लॉज टेस्ट जैसा है, तो आपने डिसाइड करना कि कौन सा वर्ड, कौन सी प्रेपोजिशन यहाँ पर बेस्ट है। ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री है, complete the second sentence so that has similar meaning to the first. ये वाला जो सेंटेंस है जो, जो है, चाहे आ-, ऐसे क्वेश्चंस आपको एग्जाम में नहीं आते, बट मैं आपको बता दूं, आपको बहुत बार क्या करना पड़ता है, डिस्क्रिप्टिव पेपर में दो या तीन सेंटेंसेस को कंबाइन करके एक करना होता है, या सेंटेंस को मॉडिफाई करना होता है, सिंगल सेंटेंस को मॉडिफाई करके दूसरी फॉर्म में लिखना होता है, चाहे मीनिंग सेम हो। या इसके एग्जाम में भी ऐसे ही कहते हैं रीडिंग मॉड्यूल में। तो अगर आप क्वेश्चन नंबर थ्री को सॉल्व कर पाओगे तो आप समझ लो कि आप रीडिंग के लिए भी, राइटिंग के लिए भी प्रिपेयर हो, आप डिस्क्रिप्टिव पेपर के लिए एकदम तैयार हो। और हाँ, और जो रूल्स रेगुलेशन है या ट्रिक्स हैं राइटिंग के मॉड्यूल में या डिस्क्रिप्टिव पेपर में, मैं, मैं वो नेक्स्ट वीडियोस में आपके साथ शेयर करूंगा। सो क्वेश्चन नंबर थ्री में करना क्या है, ब्रैकेट में दिए गए वर्ड को पहले दिए गए सेंटेंस में ऐसे यूज़ करना है कि चाहे सेंटेंस की फॉर्म चेंज हो जाए बट उसका मीनिंग सेम रहना चाहिए। ठीक है, मैं आपको एक बात और बता दूं कि इन, अ, इस वीडियो के बाद, इस Mock Test के बाद मैं आपको टाइम देता हूं ट्वेंटी फोर आवर्स का। अगर आप twenty four hours, with in twenty four hours आप अपने आंसर सबमिट करवा देते हैं कमेंट बॉक्स में, तो मैं प्रॉमिस करता हूं कि इनके आंसर्स मैं उसके बाद तुरंत बाद आपको अपलोड कर दूंगा। सो डिपेंड आप पर करता है, जितनी जल्दी आप आंसर्स दोगे उतनी ही जल्दी मैं आपके लिए आंसर्स अपलोड करूंगा। क्वेश्चन नंबर फोर की बात करें तो इसमें क्या करना है अपने आपको रैंडमली वर्ड दिए गए हैं जो हमारे हर कंप्यूटर एग्जाम में आते हैं। सो, आपने इन्हें ऑर्डर में लिखना है और क्वेश्चन नंबर फाइव है, डिसाइड करना है आपने कि कौन सा वर्ड करेक्ट है, एमसीक्यूज टाइप है। सो, आपको प्रेपोजिशन दी गई है, आपने डिसाइड करना है कि किस ब्लैंक में कौन सी प्रेपोजिशन ज़्यादा अच्छी है। उसके बाद है आपने सेंटेंस करेक्ट लिखना है, correct write the correct sentence. और चार सेंटेंसेस दिए गए हैं, इनमें से आपने डिसाइड करना है कि कौन से सेंटेंस में कौन सी मिस्टेक है और उन्हें मिस्टेक को, एरर को फाइंड आउट करके आपने आंसर को करेक्टली लिखना है। ठीक है, सो ये था हमारा आज का टेस्ट। अगर आपको किसी भी तरह की कोई भी कंफ्यूजन होती है, कोई भी डाउट होता है, जहाँ किसी क्वेश्चन का रूल नहीं पता कि ये करना कैसा है, तो पहले आपने प्रेपोजिशन और PhraselVerb पर बेस्ड जो वीडियोस अपलोड की गई हैं उन्हें देखना है। उसे देखने के बाद आपने इन्हें फिर से ट्राई करना है। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है तो पहले अपने कमेंट बॉक्स में कमेंट करके, या जैसे आप आपको स्क्रीन पर शो हो रहा है, आप हमें ईमेल के ज़रिए, फेसबुक, टेलीग्राम और यूट्यूब के ज़रिए कांटेक्ट कर सकते हैं। आप सिंपली हमें मैसेज करना और मैसेज पर जो अपनी जो प्रॉब्लम है शेयर करना और मैं उसके बाद आपको आंसर जो आपका सोल्यूशन है प्रॉब्लम का वो डेफिनेटली दे दूंगा। All the very very best and thank you so much for watching, subscribing and liking our channel VIDYA ENGLISH CLASSES.